जी हाँ नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का आरेस न्यूस के एक और नए वीडियो में दोस्तों आचके इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार आईपेल 2021 के आठवे मुकाबले में पंजाब किंग्स की हार के बाद कप्तान केल राहूल का आया बड़ा बयान सामने कहा महींदर सिंग धूनी के बारे में कुछ ऐसा की जीत लिया लाखो करोडो तो ऐसे में दोस्तों जानेगे कि आकरकर CSK के खिला फमिली हार के बाद पंजाब किंग्स के कप्तान केल राहूल ने आकरकर क्या बड़ा बयान दिया और हां बहुँरे निदोस्तों आप बहुत भी जीज़्ेयों के बारे में काफी बड़ा ये बयान दिया है तो आप सब वीडियो का लाइक टार्गेट हमने रखा है बस मातर पांसो लाइक का तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक करना और अगर आप भी हमारे चैनल आ रहे इस न्यूस पर पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल की घंटी को भी जरूर दावाईएगा जिस इस मैच में चन्नी सुपर किंग के कप्तान MS धोनी ने टॉस जीत कर पहले गिंद बाजी जोनी और ऐसे में पंजाब की टीम ने पहले बल्ले बाजी करते हुए 20 ओवर में 8 विकेट खोकर 106 रन बनाए और 107 रनों के लक्षे को चन्नी की टीम ने 15.4 ओवर में हासिल कर लि हाला कि रितुराज का एकवार्ड के आउट होने के बाद मौहिन अली ने पारेरी को समाला और मौहिन अली ने आज 31 गिंदों में 40 रन बनाए और अपनी स्पारी मोनों ने 7 चौक के और एक छक्का लगाया था हाला कि दोस्तों यहाँ पर सुरेश रैनलोड जब अंबती र ले बाजी करते हैं काफी कम रनों का स्कोर बनाया था अगर वो थोड़ा 30 35 रन और ज़्यादा बना दी थी तो शायद के की टीम को काफी ज़्यादा मुस्किलों का सामना करना पड़ता लेकिन दोस्तों इसी बीच अब पंजाब किंग्स के कप्तान केल राहूल का बड़ा दोस्ते हैं पर केल राहूल ने कहा कि मैंने ऐसा नहीं सुचा था कि शुरुआत के पांच ओवर में ही हमारे इतने सारे विकेट गिर जाएंगे फिच बल्लेबाजी के लिए इतना भी खराब नहीं था डेट सो से ज़्यादा रनों का स्कोर हमें बोर्ड पर खड़ा करना चाहिए था लेकिन मेरा रन आउट होना उसके बाद विकेटों का लगातार गिर नाई इन सबने हमारी टीम को मैच में काफी ज्यादा पीछे कर दिया किर्केट में ऐसा होता रहता है लेकिन महिंदर सिंग धुनी जैसे महान कप्तान के आगे अगर मैं कप्तानी की बात और अब आने वाले मुकाबलों पर हमारी टीम अच्छे से फोकस करेगी और सबी मुकाबलों को जीत कर जरूर हम प्ले आफ्स के फाइनल में पहुंचेंगे इस साल तो ऐसे में दोस्तों यहां पर कप्तान के अल राहूल ने काफी बड़ा बयान दिया बाकी अब आप हमें सुपर किंग को आइपल में जीत की रहा पर लोटने के लिए आज शुकरवार को पंचाब किंग्स के मजबूत बल्लेबाजी करम के सामने गिंदबाजी में सुधार किंग के गिंदबाज बड़ा स्कोर नहीं बचापा है तो वहीं शिकरधवन और प्रत्विशों ने दिल करें उन्हें इसके लिए मोर्चे से अगवाई करनी होगी तो वहीं दूसरी और पंचाब किंग्स की टीम ने 6 विकट पर 221 रन बनाने के बावजूद भी राजिस्तान रोयल्स के हाथों हार से बालबाल बची थी तो वहीं सलामी बल्लेबाज के तोर पर उतरे केल राहु पचास गिंदों में क्यानवे रन बनाये थे जबकि क्रिस गेल ने 28 गिंदों में 40 रन और दीपक उडार ने 28 गिंदों में 64 रनों का योग द्यान दिया था जहां पर पंजाब के लिए चिंता का सबब उनकी बल्लेबाजी नहीं बलकि गेंदबाजी है जहां पर राजिस् पर दोनों ही टीमों के गेंदबाजी करम में काफी जादा बदलावों की जरुए था बाकी अगर हम दोस्तों बात करें आज के मुकाबले की प्लेंग 11 टीम के बारे में तो दोस्तों जो आज ती राइडू एमेस दोनी डूइन ब्रावो रविंद्र जड़ेजा मोहिन अल चन्नी सूपर किंग और पंजाब किंग्स की टीम के बीच में मुकाबला खेला जागा उसको कौन सी टीम जीतेगी आप अपनी कीमती राया और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा तो चलिए बागे बात करते हैं अगली खबर के बारे 10 और 15 15 रन के स्कोर पर ही आउट होते चले गए जैसा कि आप सब यहां पर स्कोर काड में देख भी पा रहे होगे हाला कि आज पंजाब किंग्स की तरफ से शारू खान ने काफी अच्छी बल्लेबाजी की और टीम को एक सम्मान चनकी स्कोर तक वो लेकर गए जहां पर आज आज जहां पर दीपक चार ने मातर चार ओवर फेक्ते हुए ही तेहरा रन देकर चार बड़े विकेट हासिल किये तो वहीं एक ओवर उन्डों ने मैडन डाला है इस दोरान हाला कि दोस्तों गेंद पर दीपक खुडा के हाथो कैच आउट हो गए और वो 16 गेंदों मे मातर पांच रन ही बना पाया हाला कि दोस्तों उनके आउट होने के बाद मेतान पर आये मौहिन अली जहां पर फाब डू प्लेसिस के साथ मिलकर मौहिन अली ने काफी अच्छी पारी खेली और चैनी सूपर किंग की टीम को जीत की तरफ पहुँचाया जिया दोस्तों आज फाब डू प्लेसिस ने मातर 28 गिंदों में ही 35 रनों की पारी खेली और अपनी इस पारी में तीन चोक्के और एक छक्का लगाया तो वहीं दूसरी तरफ मौहिन लगाया था हला कि दोस्तों बल्यबाजी करने के लाए सुरिश रना ने अंतिम समय में 10 रन बना कर टीम को ज में से कितने अंक देना चाहोगे आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा तो चलिए बागे बड़ते हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो यह है जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और उनका गेंदबाजी करने का फैसला बिल्कुल सही भी साबित हुआ दरसल दोस्तो तौसार कर पहले जब बल्लेबाजी करने के लिए पंजाब किंग्स की टीम मैदान पर उतरी थी तो पंजाब की तरफ से बल्लेबाजी करने के लिए म साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना जिससे की जो आगे अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे तो मिलेंगे अगले को इसी जानकारी में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत